आईपीयल में भले ही केकेयार को सबसे कमजोर टीम माना जा रहा है लेकिन क्रिकेट विशे सग्यों की माने तो केकेयार के पास कई ऐशे दिगज बल्लेबाज हैं जो अपनी तुफानी बल्लेबाजी के बदौलत अकेले दम पर अपनी टीम को जीत दिलाने की छमता रखते है बात करें केकेयार के प्लेइंग 11 की तो बतौर सलामी बल्लेबाज सुनील नरेन और राहूल त्रिपाठी खेलेंगे नरेन और त्रिपाठी पारी के शुरुवात में ही विरोधी गेदवाजी आक्रमन को धोष्ट कर सकते हैं हलकी देखा जाए तो सुभमन गिल भी बतौर केकेयार की टीम को तेज तर्रार शुरुवात दिला सकते हैं लेकिन सुनील नरेन और राहूल त्रिपाठी बतौर सलामी बल्लेबाज खेलेंगे लिहाजा सुभमन गिल तीसरे नमबर पर बल्लेबाजी करेंगे बात करें चोथे नमबर बल्लेबाज की तो कप्तान योन चौथे नमबर पर बल्लेबाजी का मोर्चा संभालेंगे जबकि पांचवे नमबर पर होंगे बाहु बली बल्लेबाज आंद्रे रशेल जी हाँ आपको बता दें कि आंद्रे रशेल केके यार की टीम में इकलौते ऐशे बल्लेबाज हैं जिनके लिए कोई भी लच्छ हासिल करना ना मुम्किन नहीं है हलकी क्रिकेट वीशे सग्यों की माने तो आंद्रे रशेल को बतार सलामी बल्लेबाज या फिर तीसरे नमबर पर बल्लेबाजी करना चाहिए बात करें छटे नमबर बल्लेबाज की तो वीकेट कीपर बल्लेबाज दिनेश कार्तिक खेलेंगे जबकि साथवे नमबर पर होंगे नितीश राना केके यार के लिए अच्छी बात यह है कि सुनील नरेन आंद्रे रशेल नितीश राना और शाकी वलहशन गेदबाजी के साथ-साथ बल्लेबाजी के दम पर भी जीत दिलाने की चमता रखते हैं साकी वलहशन आठवे नमबर पर खेल सकते हैं केके यार के तेज गेदबाजी आकरमण की बात करें तो पुरसिद्ध कृष्णा पैट कमींच और बेन कटिंग का प्लेइंग 11 में खेलना लगभग तय है पैट कमींच और बेन कटिंग गेदबाजी के साथ-साथ बल्लेबाजी में भी बड़े सोट्स लगाने की चमता रखते हैं इसके अलावा दो और दिगज बल्लेबाज के के आर की तरफ से खेल सकते हैं जी हाँ दरसल हम बात कर रहे हैं दिगज और राउंडर बल्लेबाज यूराज सिंग और ईशुफ पठान की हला कि यह दोनों अंतर राश्रिय क्रिकेट समय आई पी एल से भी सन्यास ले चुके हैं लेकिन माना जा रहा है कि के के आर की टीम आई पी एल दो हजार इकीस में इन दोनों दिगज बल्लेबाजों को मौका दे सकती है